सिना ठोक के बोल सकते हो न क्योंकि आपके बस प्रूफ है यह सब कर रहा है यह सब illegal वह कर रहा है आप नहीं कर रहा है आप payment करने वाले हो लेकिन time चाहिए आपको भाई जो करना है तुम करो मैं एक पैसा नहीं दूँगा ठीक है फिर मैं देखता हूँ दोस्तो एक ऐसा NBFC है जो की मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ की एक रूपिया मत देना उनको अब क्यों मैं एसा बोल रहा हूँ वह आप लोगों को भी समझ में आ जाके वीडियो देखने के बाद अगर आप यह वीडियो देख रहे हो तो तो आप लो सब्सक्राइब करते ही और वीडियो पुरा देखते हैं पर क्या होगा इंफोर्मेशन सही मिलेगा क्यूंकि आज के टाइम में 2024 में बहुत सारे ऐसे चीजे होते जा रहा है जो कि लोग डर रहे हैं यह जो मैं बोल रहा हूं हर वीडियो में बोलता हूं कि पैसा तो देना ही पड़ेगा लेकिन मैं आज यह क्यों बोल रहा हूं कि एक फुटी कोडी मत देना यह जो NBFC के बारे में बहुत बात करूंगा आज इस वीडियो में तो बीना देरी की हुए आप लोगों को दिखाने वाला हूं वो जो है मेल वो SMS जो कि मेरे सब्सक्राइबर दोस्त ने लोगों दावे के साथ बोह रहा हूं तो वीडियो में बने रही है पुरा देखिए मैं आपने फोन के स्क्रीन पे चलता हूं आप लोगों दिखाता हूं वो SMS आखिर है क्या दोस्तो i. ने सब्सक्राइबर दोस्तने मुझे मेल किया था तो मेल पर जो है, वो SMS कि लिखा क्या है चेक वीडियो एक युवर्यल दिया गया है वेर हैड एग्रीड टू रिपे लोन अन एम पोकेट help them clear their loan of Rs. 13,280 overdue by 307 days per एस का मतलब क्या है days का लिखाई साइट by clicking एक link दिया है जुसको click करते ही क्या हो रहा है तो यह जो है यहाँ पे लिखा है to avoid legal action protect their job prospects call number दिया है whatsapp number दिया है M pocket से भेजा गया है अब यहाँ पे जो वीडियो भेजा जा रहा है यह वीडियो क्या है M pocket में अगर आप loan लिये हो तो आपके पास से KYC किया जाता है और वो KYC video उनके पास as a proof रहता है कि अगर आपने payment नहीं किया तो वो उसको proof की हिसाब से आपको blackmail कर सकता है तो यह कर क्या रहा है अभी के time में यह जो message मैंने आप लोगों को दिखाया यह मुझे subscriber दोस्त ने नहीं यह subscriber दोस्त के contact list पे यह SMS गया है आप लोग समझ सकते हो अब आपका पैसा कोई third party जो है payment करेगा तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हो crime तो कर ही रहा है phone hack करके अब यहाँ पर इसे force किया जा रहा है कि किसी दूसरे का पैसा तिसरे को जो है देना पड़ेगा जो कि crime पर crime किये जा रहे है जो की दिमाग से पैदल होते है अब कैसी इससे बात करो अब समझ में नहीं आता अब बात यहाँ पर है कि जो भी चीजे है अगर मानो पैसा तो आप देने वाले हो जो भी amount due है आपको time चाहिए आपने mail किया था या फिर कुछ भी हो उनके पास वो पैसा कहां से आपको पैसा देखा company को payment कैसे करेगा उसका जो इस savings खतम हो चुका है उसका family है वो सब family वगरा उसो देखता नहीं है कोई भी company ठीक है तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पैसा ही माईने रखते हैं ता आप मरो या फिर जीओ यहाँ पर कोई भी फरक नहीं परता company सिर्फ यह लोग करेगा क्या कि आपको blackmail करेगा आपको डराएगा आपको धंकाएगा और यह सब गंदा गंदा चीजे करेगा कोई माई नहीं रखता कोई sense नहीं रखता आपका पैसा कोई दूसरा क्यों चुकाएगा देगा क्यों आप जब loan लिये थे तब क्या उन लोगों से पुछा गया था कि भाई यह जो भी है loan ले रहा है अगर यह पैसा नहीं दे पा रहा है तो कोई third party पैसा दे देगा या फिर जिसको phone करे रहे वो पैसा payment करेगा तब पुछा था नहीं पुछा था लेकिन आप जो है यह बोलना है आप लोगों को हालकि देना है आप लोगों लेकिन अगर इस तरीके का बरताव करता है आपके साथ तो आप लोगों को उसी तरीके से जवाब भी देना है आप लोग देखेंगे कि अगर कोई चीज आपके साथ लग रहा है आपके जो है थोड़ा सा बाते कर रहा है आपसे जगर रहा है तो अगर चुपचाप आप सुनने जाओगे तो वो क्या करेगा सोचे कि भाई ये बंदा चुपचाप है इसको थोड़ा और डराओ धमकाओ लेकिन अगर आप उसके उपर बात करने लगोगे तो वो जगरा जो है थोड़ी दर के लिए चलेगा फिर से बंद हो जाएगा तो यही चीज जो है आप लोगों को समझना है आप लोगों को डरना नहीं है ये जो डराने का काम करते है ना सिर्फ डराने का ही काम करते है और के काम पे लगाओ और मैं पैसा पिमेंट करूँ भाई दूसरे को फोन करने है वो दो-चार गाली उसको दे देगा उल्टा कि भाई तुम जब लोन लिया था तब फोन नहीं कि आप लोन रिपेमेंट नहीं कर पड़े है तब फोन कर रहे हो सेंसी नहीं है कुछ इस बात का तो आप लोगों को यही चीज़ करना है अगर देखना देखने हो आगर इस तरीके का जो है SMS वागरा दूसरों के पास जा रहा है सिंपल तरीके से एक तो cybercrime में रिपोट करना है कि आपका phone hack हो चुका है ठीक है किंकि यह जो है mask है क्योंकि आपका phone hack हुआ है अब किसको phone जाएगा किस purpose पे phone जाएगा किसी को नहीं मालो यह phone number hack कर रहे है इसका जो भी एक negative impact भी हो सकता है कहा कहा number spread होगा किसी को नहीं माल तो कोड में जाना है चला कोड में देखता हूँ सिना ठोक के बोल सकते हूँ न क्योंकि आपके पस फ्रूफ है यह सब कर रहा है यह सब illegal वो कर रहा है आप नहीं कर रहा है आप payment करने वाले हो लेकिन time चाहिए आपको लेकिन आपको जो है time देना पड़ेगा जो की company देता नहीं है ठीक है तो यही चीज आप लोगों को बोलने के लिए वीडियो बनाया कि आप लोगों के पास भी यह चीज हो सकता है लेकिन आप लोग अगर इस तरीके के चीज़े देखते हो तो आप लोगों को यही बात बोलना है कि भाई जो करना है तुम करो मैं एक पैसा नहीं दूँगा ठीक है फिर मैं देखता हूँ बस यही चीज यही बात बोलना है डरना नहीं है अमित भाई आपके साथ है हमिशा रहेगा दोस्तों वीडियो अच्छे लग आए तो लाइक करें दोस्तों के शेयर करें सब्सक्राब बेटन प्रिस करने ना भूले तब तक लिए चलते हैं टेब आप टिक क्या जाहिन जाबर दोस्तों